हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco X6 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की battery drain की जो प्रॉब्लम है उसे आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन की बैटरी जो है वो ड्रेन होने लगती है, यानी कि जल्दी से जल्दी खत्म होने लगती है आपकी बैटरी फ़ोन की, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना है क्या है? देखिए दोस्तों, आपको ना कुछ बातों का ध्यान रखना है। कभी भी आपके मोबाइल फ़ोन को जब भी आप यूज़ नहीं करते ना, तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो इंटरनेट होता है ये चालू रह जाता है, तो आपको इसे इंटरनेट को बंद रखना है। अगर आपका मोबाइल फोन का इंटरनेट है, चाहे आपका वो वाईफाई का इंटरनेट है, ठीक है। और ये भी आपको ध्यान रखना है, आपके फोन का ब्लूटूथ ये सभी आइकन जो होते हैं ना, ये सभी आपके बंद होने चाहिए, और आपके फोन की जो ब्राइटनेस होती है इसको भी आपको कम रखना है, ठीक है। जब आपको फोन को यूज नहीं करते ना, तब आपको इन सब का ध्यान रखना है, जो बातें मैंने आपको बताई है। अगला काम ये करना है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें जो बीच वाला बटन है ना, इसे बीच वाले बटन को नीचे की तरफ सरकाना है, रिबूट की तरफ, ठीक है। इससे आपका मोबाइल फोन जो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ही होता है। हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको है ना सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने अगर कोई भी अपडेट का बटन यहाँ पे लिखा हुआ या दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात का और ध्यान रखना है, आपने कोई भी नया ऐप अगर इंस्टॉल कर रखा है तो इसे अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। और जितने भी आपके मोबाइल फ़ोन में फालतू के ऐप्स हैं, यानी कि जिन ऐप्स को आप अपने फ़ोन में इस्तेमाल नहीं करते हैं, उन सभी फालतू के ऐप्स को अनइंस्टॉल कर देना है, ठीक है। अब देखिए एक बात और ध्यान रखनी है, आपके जब भी आप अपने फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करते हैं या फिर फ़ोन को इस्तेमाल करते हैं तो आपको जो ये मिनिमाइज का बटन होता है ना, नीचे ये जो तीन बटन होते हैं, तीन में से जो मिनिमाइज का बटन होता है ना, इसे आपको ऐसे करना है, ठीक है। दबाएंगे तो यहाँ पर आपकी ना काफ़ी सारे जो फाइल्स होती हैं, ऐप्स होते हैं, वो ओपन रह जाते हैं। तो इन सभी फाइल्स को आपको जो है ना कट कर देना है, क्लियर कर देना है, ठीक है। ये बैकग्राउंड पेज पे एक भी फाइल ओपन नहीं रहनी चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला काम करना है क्या है, देखिए आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को ना रिबूट करना है, सॉरी आपको फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको सर्च बार में ना रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड में एक ऑप्शन हो जाएगा फैक्ट्री रीसेट का, इस तरीके से फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है, इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो battery drain की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने हैं, इससे आपके battery drain की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहां पर आपको चले जाना, अपना फोन वहां पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके फोन की जो बैटरी है वो ड्रेन हो जा रही है जल्दी जल्दी। तो क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।